Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ माता रानी का ड्रेस, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा और बनाने में बहुत ही आसान है। इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चैन बनाना होगा। यहाँ पे मैंने टोटल चौबीस चैन बनाया है। चौबीस चैन बना के दो चैन और बनाएंगे और जो ये चौबीस वाले चैन है उसमें से एक डबल क्रॉसिया बना लेंगे। बना लिया। फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। यानी कि इस लाइन में हमें हर एक चैन में एक एक डबल क्रॉसिया बनाना है। हमने चौबीस चैन बनाया था तो यहाँ पे टोटल चौबीस डबल क्रॉसिया बनाएंगे। हमें ऊपर कोई भी एक्स्ट्रा चैन नहीं बनाना है। अब ऐसे करके हम ये पूरा बना लेंगे। पूरा बना के दिखाती हूँ। बना लिया इसमें पूरा। ये चौबीस डबल क्रॉसिया बन गया हमारा। अब एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे। इसको टर्न कर लेंगे और जो यहाँ पे नेक्स्ट वाला चैन है वहाँ से डबल क्रॉसिया बनाएंगे। एक चैन वाला ये दो हो गए। फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे, तीन। फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे, चार। फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे, पाँच। फिर इसके नेक्स्ट वाले में बनाएंगे। ऐसे करके हम हर एक डबल क्रॉसिया के ऊपर एक एक डबल क्रॉसिया बना लेंगे। इसमें भी टोटल चौबीस डबल क्रॉसिया बनाएंगे। बना लिया पूरा। अब एक, एक चैन बना के टर्न कर लेंगे और अब एक डबल क्रॉसिया स्किप करके दूसरे वाले में इसको सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। फिर यहाँ सेम जगह से पफ बनाएंगे। एक बार में तीन बार क्रॉसिया में धागा को लेके जाएंगे, फिर इनको एक साथ बना लेंगे। फिर दो चैन बनाएंगे, फिर सेम जगह पे एक और पफ बनाएंगे। क्रॉसिया को नीचे की तरफ ले जाएंगे, फिर इसमें तीन बार धागे को निकालेंगे और इन तीनों को एक साथ बना लेंगे। बना लिया। अब कोई भी चैन नहीं बनाएंगे। यहाँ नीचे से एक दो, तीसरे वाले चैन में नीचे से फिर एक पफ बनाएंगे। बना लिया। फिर एक दो, दो चैन बनाएंगे, फिर सेम जगह से एक और पफ बनाएंगे। दो पफ हमें एक जगह पे बनाना है, कोई चैन नहीं बनाना। फिर दो चैन स्किप करके तीसरे वाले में फिर पफ बनाएंगे।
एक पफ बनाया, फिर दो चैन बनाएंगे, फिर एक और पफ बनाएंगे सेम जगह से, बना लिया। अब ऐसे ही करके हम इस पूरे लाइन को बनाएंगे। हर एक तीसरे वाले चैन में दो दो पफ बनाते जाएंगे। बना लिया पूरे में। अब एक चैन बनाएंगे, इसको टर्न कर लेंगे और जो हमने दो चैन बनाया था पफ के बीच में, वहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर उस सेम जगह से पफ बनाएंगे और फिर दो पफ के बीच में हम दो पफ बनाएंगे। एक बना लिया, फिर दो चैन बनाएंगे और फिर सेम जगह से एक और पफ बनाएंगे। बना लिया। अब यहाँ पे एक चैन बनाएंगे और जो फिर एक चैन बना के जो नेक्स्ट वाला पफ है उन दोनों पफ के बीच से फिर दो पफ बनाएंगे। एक बनाया, फिर दो चैन बनाएंगे और फिर एक और पफ। जब हम दो पफ बनाएंगे उसके बीच में हमेशा दो चैन ही बनाएंगे, उसमें कोई इंक्रीज़ नहीं करना है। अब इसके बाद एक चैन बनाया, फिर इसके नेक्स्ट वाले में फिर दो पफ बनाएंगे, एक दो चैन बनाएंगे और एक और पफ सेम जगह से बना लेंगे। बना लिया। फिर एक चैन बनाएंगे, ऐसे ही करके हम इस पूरे लाइन को बनाएंगे यहाँ तक। बना लिया पूरा। और फिर एक चैन बनाएंगे, इसको टर्न करेंगे, दो पफ के बीच में एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे और फिर यहाँ से पफ बनाएंगे। एक बनाया, फिर दो चैन बनाएंगे, दो चैन बना के फिर सेम जगह से एक और पफ बना लेंगे। बना लिया। अब यहाँ पे एक चैन फिर यहाँ पे इंक्रीज कर देंगे। अब दो चैन बनाएंगे इस लाइन में, बना लिया। फिर दो पफ के बीच में दो पफ बनाएंगे। अब यहाँ पे हमें दोनों जगह पे दो दो चैन ही बनाना है, क्योंकि पफ, पफ वाले में तो हमें कोई चैन इंक्रीज या डिक्रीज नहीं करना है। अब दो चैन बनाया, फिर सेम जगह से एक और पफ बना लिया, फिर दो चैन बनाएंगे। ऐसे ही करके हमें जितना बड़ा चाहिए उतना बड़ा पहले हम बना लेंगे इसको। एक एक चैन बीच वाला ये इंक्रीज करते जाएंगे, बाकी जो दो पफ के बीच में है वो हमेशा दो चैन रहेगा। पूरा बना के दिखाती हूँ मैं। बना लिया पूरा यहाँ तक। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लाइन बनाया यहाँ पे मैंने। आपको इससे बड़ा चाहिए तो इससे भी बड़ा बना सकते हैं। अब इसको हम बांध लेंगे। बांध लिया, धागा को कट कर लेंगे। कर लिया कट। अब हम इसमें सीधे के साइड से ब्लू वाला धागा ऐड करेंगे। यहाँ पे जो हमारा चैन है वहाँ पे पहले ज्वाइंट करेंगे इसे।
कर लिया ज्वाइंट। अब चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे और जो हमने दो पफ के बीच में दो चैन बनाया था वहाँ से दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे। बना लिया। फिर इसकी जो यहाँ पे नेक्स्ट में चैन है एक, वहाँ से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे और फिर जो यहाँ पे इतने सारे चैन है वहाँ से सात हम डबल क्रॉसिया बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पे सात चैन है नीचे, इसलिए हम यहाँ पे सात डबल क्रॉसिया बनाएंगे। अगर आप आठ या नौ दस चैन का बनाते हैं तो उसमें दस डबल क्रॉसिया बनेगा। ये बना लिया सात डबल क्रॉसिया इसमें। अब इसके बाद यहाँ पे जो चैन है पफ वाले में, वहाँ से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे और इन दो पफ के बीच में दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो बना लिया। अब इस पफ वाले पे ए, चैन है जो उसमें एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। ऐसे ही करके हम इस पूरे लाइन को बनाएंगे। पूरा बना के दिखाती हूँ, यहाँ तक बना लिया पूरा। अब ये लास्ट में क्या करेंगे, यहाँ पे पहले तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन बना के जो लास्ट वाला पफ है उसकी चैन में एक डबल क्रॉसिया बना लेंगे। बना लिया। फिर चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार चैन बनाएंगे और जो इसके बाद ये पफ है यहाँ से एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर चार चैन बनाएंगे, फिर इसके नेक्स्ट वाले पफ में एक सिंगल क्रॉसिया, फिर चार चैन, फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक सिंगल क्रॉसिया। हमें ऐसे ही इसे लाइनिंग बनाना है, बहुत ही सिंपल है इसे बनाना। बस चार चैन बनाना है और जहाँ पे पफ ज्वाइंट हो रहे हैं वहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बनाना है। चार चैन बनाया, यहाँ पे ज्वाइंट किया एक सिंगल क्रॉसिया से, फिर चार चैन बनाया और यहाँ पे इसको ज्वाइंट किया सिंगल क्रॉसिया से, फिर चार चैन बनाया और फिर यहाँ पे ज्वाइंट किया, फिर चार चैन बनाया और इसको यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया। और लास्ट वाले में फिर चार चैन बना के सबसे लास्ट में यहाँ पे कॉर्नर में इसको ज्वाइंट कर लेंगे। कर लिया ज्वाइंट। अब धागे को कट करके और बांध लेंगे। बांध लिया। अब जैसे हमने यहाँ पे बनाया था पफ के बीच से, सेम वैसे ही इस साइड भी ये लाइनिंग बना लेंगे। बना लिया लाइनिंग पूरा। अब हम इसमें जो डोरी लगाएंगे वो बनाएंगे। इसके लिए हम चैन बनाएंगे। पहले छः चैन बनाएंगे। छः चैन बना के इसको फर्स्ट वाले में ज्वाइंट करके एक सर्कल बना लेंगे छोटा सा। बना लिया। फिर एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके यहाँ पे पूरे छप्पन चैन बना लेंगे। फिर छप्पन चैन बना के फिर छः चैन बनाएंगे और यहाँ पे इसको एक सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ इस साइड भी एक छोटा सा सर्कल बना लेंगे। बना लिया।
अब यहाँ से इस धागे को काट के बांध लेंगे। अब हम इन दोनों में झालर लगाएंगे। दोनों जो सर्कल बनाया था इसमें झालर लगाने के लिए ऊन को छोटे छोटे टुकड़ा कर लेंगे। यहाँ पे मैंने चौदह छोटे टुकड़े लिए हैं। अब इसको एक क्रोसिया की हेल्प से इस सर्कल में लगाएंगे क्रोसिया को पहले, फिर इसको आधे को इधर खींच लेंगे। खींच लिया। अब हम इन दोनों को बराबर कर लेंगे। कर लिया। अब यहाँ से इसके कॉर्नर से, किनारे से एकदम धागा को बांध लेंगे और इसको इक्वल कट कर लेंगे और सेम ऐसा ही इस साइड भी कर लेंगे। कर लिया, ये इसका डोरी तैयार है। अब हम इसमें जो हमने ड्रेस बनाया था यहाँ पे तीन चार यहाँ पे डबल क्रॉस या स्किप करके और इसको ऊपर निकालेंगे। पहले नीचे की तरफ से ऊपर निकालेंगे, निकाल लिया। फिर पांच डबल क्रॉस या स्किप करके छठे वाले में इसको डाल के उल्टे साइड से इसे पीछे की तरफ निकालेंगे। निकाल लिया। फिर आगे चार चेन स्किप करके पांचवें वाले चेन में इसको आगे की तरफ निकालेंगे। निकाल लिया। फिर छः फिर पांच चेन स्किप करके ये पांच डबल क्रॉस स्किप करके छठे वाले में इसको पीछे के साइड से निकाल लेंगे। फिर निकाल लिया। अब ये हमारा ड्रेस बिल्कुल तैयार है। इसे पहनाना भी आसान है और देखने में भी बहुत प्यारा लगता है और बनाने में भी बहुत आसान है। इसे बनाने में बहुत कम टाइम लगेगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.